दोस्तों, अब जो है Recovery Agents का बैंड बजने वाला है। जी हाँ दोस्तों, लगभग 6000 से भी ज्यादा कंप्लेंट्स RBI के पास गया है Recovery Agents के ऊपर। आप लोगों के मन में ये भी आ रहा होगा कि ये सुनने के बाद सिर्फ 6000, इससे भी ज्यादा हो सकता था। लेकिन एक चीज आप लोगों को समझना है कि हर किसी को पता नहीं होता है कि कैसे कंप्लेंट करना है, कहां पे कंप्लेंट करना है। अगर आप सही तरीके आप लोगों को पता होता है तो आप लोग जो है सही जगह पे कंप्लेंट करोगे तो उससे आप लोगों को आसानी से जो है ये सब चीजों से छुटकारा भी मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर एक न्यूज देखने को मिल रहा है जो कि आप लोगों को स्क्रीनशॉट में देखने को मिलेगा कि 6000 से भी ज्यादा कंप्लेंट RBI के पास गया है। Recovery Agents इतना हैरेसमेंट कर रहे हैं जिसके वजह से लोग गलत स्टेप्स ले रहे हैं। अब ये जो है यहाँ पे RBI बोला गया, बोला है कि 2022 से 2023 में 6000 से भी ज्यादा जो है कंप्लेंट्स आया है बैंकिंग ओम्बड्समैन में। कैसे करना है कंप्लेंट आप लोगों को वो भी बताऊंगा वीडियो के एंड में, ठीक है। तो आप लोग ये ध्यान से सुनिए कि यहाँ पे RBI बोला क्या है। देखिए यहाँ पे बोला है कि जो भी एजेंट है उन लोगों के पास ये सब अथॉरिटीज नहीं है कि वो अपने तौर तरीके को अपनाए और लोगों को हैरेसमेंट करे, कि आप लोगों को कॉन्टैक्ट लिस्ट पे कॉल कर रहा है या फिर जो भी चीजें ये लोग करते हैं आपके घर पे आके बदतमीजी करना, जो भी चीजें करता है वो कर नहीं सकता, क्योंकि RBI ने यहाँ पे साफ तौर पे बता दिया है कि एजेंट के ऊपर पाबंदी लगाया गया है कि ये सब नहीं कर सकता कोई भी एजेंट। अब एजेंट जो है यहाँ पे सिर्फ अपने, अ, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस RBI ने तय किया है वही रूल्स एंड रेगुलेशंस अगर फॉलो नहीं करता है तो उनका नौकरी जो है वो चला जाएगा। तो ये एक गुड न्यूज है दोस्तों। यहाँ पे जो है बताया गया है कि जो भी एजेंट आपको परेशान करते हुए देखने को मिलेगा, कौन सी कंपनी से आ रहा है, उसका नाम पता जो भी है आपको लेना है, ठीक है। प-, तो ओरिजिनली अपना नाम तो नहीं बोलेगा, लेकिन फिर भी ये भी जो चीजें है यहाँ पे RBI की तरफ से ये नोटिस आया है कि कोई भी एजेंट अगर आपको हैरेस कर रहा है तो अगर आप बैंकिंग ओम्बड्समैन में जाके अगर आप कंप्लेंट करते हो तो आप लोगों का जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा। साथ ही साथ जो एजेंट आपको हैरेस किया है उसका नौकरी भी जाएगा, क्योंकि एजेंट जो है वो फुल्ली ट्रेंड है। जो भी एजेंट भेजा जाता है वहां पे बोला गया है कंपनीज की तरफ से कि जो भी एजेंट हम लोग भेजते हैं वो एजेंट्स फुल्ली ट्रेंड होता है, RBI का गाइडलाइंस फॉलो करता है कि कोई भी एजेंट किसी के साथ बदतमीजी नहीं करेगा, किसी का फोन कॉल, अ, हैक नहीं करेगा, फोन जो है अपना फोन कॉन्टैक्ट लिस्ट हैक नहीं करेगा, किसी को भी गंदा गाली नहीं देगा। लेकिन आप सभी को पता है ये सब बोलता है कंपनी अलग तरीके से, करता कुछ अलग तरीके से। आप सभी को पता है ये लोग लोगों को दिखाने के लिए बोलते हैं कि हम कुछ ऐसा करते ही नहीं है, लेकिन कंपनी जो है अंदर ही अंदर अलग तरीके का खेल खेलते हैं, ठीक है। क्योंकि कंपनी के पास कोई अदर ऑप्शंस होता नहीं है। वो लोग बोलते हैं कि भाई हम बाहर का चीजें हम संभाल लेंगे, तुम अंदर का देखो, अगर कुछ भी प्रॉब्लम होता है कंपनी बोलेगा भाई हमने कुछ किया ही नहीं है, हम साफ है। तो ये सब चीजें आप लोगों को देखने को मिलता है। लेकिन RBI तो जनता का साथ देगा। यहाँ पे आप सभी को पता है, rbi ने साफ तौर पे बताया कुछ भी करो, कंपनीज को ये थ्रेट्स मिला है rbi की तरफ से, भाई कुछ भी करो तुम लोग, लेकिन हमारे जनता को, जो बोरोवर्स है, जो कस्टमर्स है, उनको एक भी प्रॉब्लम होना नहीं चाहिए। अब आप लोग समझ सकते हो कि लोन का इतना ज्यादा हैरेसमेंट कर रहे हैं कि अब यहाँ पे जो है वो अपना जान भी गंवा दे रहे हैं। आप लोग समझ सकते हो कितना सारा न्यूज आप लोगों को सुनने को मिलता है, एक एक करके लोन का हैरेसमेंट, एजेंट का हैरेसमेंट की वजह से जो है ये कर लिया वो कर लिया। तो ये गलत चीज है ना भाई। लोन लिया है, लोन का कोई लोन जो है वो क्राइम के श्रेणी में नहीं पड़ता, लेकिन ये एजेंट और कंपनीज जिस तरीके से लोगों को समझाता है, जिस तरीके से लोगों को बेवकूफ बनाता है, लोग समझ लेते हैं कि भाई हमने सच में ही क्राइम कर लिया है और इतना बड़ा क्राइम कर लिया, शायद शायद मुझे जो है फांसी जो है हो जाएगा, इतना बड़ा क्राइम हो गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, आप लोग डरिए मत। आप लोग जो भी लोग मेरा वीडियोस देख रहे हो, और अगर आप लोग देख रहे हो तो आप लोग प्लीज अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ये, ताकि ये जो वीडियो है और भी लोगों के पास पहुंचे और लोगों को भी पता चले कि हाँ लोन लेना क्राइम नहीं है, लोन डिफॉल्ट करना भी क्राइम नहीं है, जिसकी वजह से आप लोग जो गलत स्टेप्स ले रहे हो वो भी जो है यहाँ पे करना नहीं है। डर जो है अपने मन से निकालना है। कोई भी एजेंट आपका कुछ नहीं कर सकता, कोई भी लोन कंपनी आपके साथ कोई गलत काम नहीं कर सकता। आप लोगों को डर लगता है कि आपको कोर्ट जाना पड़ेगा, आपको जेल हो सकता है। हर इंसान के मन में ये ख्याल आता है, आप हर इंसान के मन में ये डर रहता है कि मैंने ये लोन ले लिया, डिफॉल्ट कर गए, अब जो है कंपनी अगर हमें जेल भेज दिया तो। अरे जेल क्यों भेजेगा, आपने कहाँ का क्राइम किया आप बताओ। लोन लेना क्राइम नहीं है, डिफॉल्ट करना भी क्राइम नहीं है, ये जो है साफ तौर पे rbi ने बताया है। तो आप लोगों को डरना क्यों है? लॉ पर भी यही लिखा है कि कोई भी लोन डिफॉल्ट करना क्राइम नहीं है। तो यहाँ पे आप लोगों के मन में ये ख्याल क्यों आता है कि आप जो है क्राइम कर दिए बहुत बड़ा और आपको जो है लग रहा है कि आपको जेल हो सकता है। इतना बड़ा बड़ा जो है आदमी इतना करोड़ों रुपए लूट के चला जाता है, उसका कुछ नहीं होता। आप लोग दस बीस हजार पचास हजार एक लाख रुपए लेके आप लोग अगर डिफॉल्ट करते हो तो आप लोग डरते हो कि आप लोगों को जेल हो जाएगा। आज तक आप लोगों ने सुना है कि आज तक किसी को भी जेल हुआ है लोन ना चुकाने की वजह से? कभी भी ऐसा नहीं होता है, सिर्फ आप लोगों को डराता है। और प्लीज आप लोग डरने के बाद कोई गलत स्टेप्स ना ले। सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ हाथ जोड़ के। खराब लगता है ये सब चीजें तो देखता हूँ ना, ये बहुत ही जो है खराब चीज है कि आप लोग डरते हो और डरने के बाद जो है ये सब स्टेप्स ले लेते हो। डरिए मत, ईएमआई डिफॉल्ट हो सकता है, होना कोई क्राइम नहीं है दोस्तों। गलत स्टेप्स ना ले। बाकी जो भी चीजें हैं rbi आपके साथ है, apka dost amit आपके साथ है, और क्या चाहिए आप लोगों को? और क्या आप लोगों को मतलब जरूरत क्या है आप लोगों को? डर जो है अपने मन से निकाल दीजिए बस, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, कोई आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं आप लोगों को लिख के बता रहा हूं, ये आज के टाइम का नया चीज नहीं है। 2019 से चल रहा है ये चीज, 2023 चल रहा है, अभी खत्म होने चला है, 2024 शुरू शुरू होने वाला है। तो आप लोग समझ सकते हो।
तो इतने सालों से कुछ नहीं हुआ तो आगे भी नहीं होगा, ये भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। RBI guidelines ला दिया है, कोई भी एजेंट आपको परेशान नहीं कर सकता। अगर कोई एजेंट आपके घर पे आ भी जाता है तो काइंडली अपना फोन निकालिएगा और वीडियो रिकॉर्डिंग करिएगा। वीडियो रिकॉर्डिंग करते हुए बात करिए, उनको भी पता चले कि हाँ आपने वीडियो रिकॉर्डिंग किया है। कोई बदतमीजी करेगा तो वो सीधा जो है आप बैंकिंग ओम्बड्समैन में डाल सकते हो, या फिर आप ट्विटर में जाके RBI को टैग कर सकते हो, या फिर RBI के साथ उस कंपनी को भी टैग कर सकते हो जो कंपनी आपके घर पे आया होगा, ठीक है ना। तो आप लोगों को सबको पता होगा कि Recovery Agent अगर आता है घर पे, कि अगर स्टेप्स फॉलो करना है, सबसे मेन Recovery Agent को अपना आईडी कार्ड दिखाना पड़ेगा, वो मैंडेटरी है। वो RBI की तरफ से रूल्स बनाया गया है कि कोई भी एजेंट अगर घर पे आता है तो उसका आईडी कार्ड दिखाना ही पड़ेगा कि कौन सा कंपनी से आ रहा है, क्योंकि भाई आपके घर पे कोई चोर चक्का भी आ सकता है, डाकू भी आ सकता है घर लूटने के लिए। किसी को भी पता चल गया होगा कि आपका लोन बाकी है, चलो भाई इसके घर पे जाके थोड़ा धमकाता हूँ, दो तीन हजार अगर मिल भी जाता है तो जितना भी मिलता है मिल जाएगा। तो आईडी कार्ड जो है मास्ट है, साथ ही साथ जो है अपना लोन का डॉक्यूमेंट जो है साथ में लेके आना होगा with proper dress. Dress code भी यहाँ पे होना चाहिए। एक शरीफ, एक ऑफिसर जो होता है, एक ऑफिस का बंदा जिस तरीके से फॉर्मल ड्रेस में होता है उसी ड्रेस में होना चाहिए, ना कि ऐसा नहीं कि कॉलर उठा के आ गया, फटा हुआ जीन्स पहन के आ गया, नहीं चलेगा ऐसा, ठीक है। आप लोग सबसे पहले इसको चार्ज कर सकते हो कि आपका आईडी कार्ड दिखाओ, डॉक्यूमेंट दिखाओ, आपका ड्रेस कहाँ है, ये सब चीज आप लोगों को चार्ज करना होगा। आप लोगों का अधिकार आप लोग जानो तो आप लोगों के मन के अंदर जो डर है ना वो टोटली जो है गायब हो जाएगा। ये सब आप लोगों को डराने के लिए करते हैं। अगर आप थोड़ा सा भी अपना मन का जो डर है वो निकाल के थोड़ा सा जो है साहस में लेके आप लोग उनसे बात करोगे तो वो आपको इतना ज्यादा डरा ही नहीं पाएगा। बोले कि भाई इसके, इसको जो है सब कुछ पता होगा, इसके ऊपर मैं जाऊंगा तो मुझे ही जो है दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप डरोगे तो वो बोलेगा भाई ये डर रहा है बंदा, मैं इसको और डराता हूं, शायद मुझे पैसा मिल जाए या फिर कुछ भी हो जाए, कैसे भी हो जाए। तो ये चीज बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि डरते हैं और उन लोगों का थिंकिंग होता है कि भाई मुझे पैसा चाहिए। उन लोगों के मन में ये ख्याल नहीं आता है कि भाई ये बंदा अगर पैसा नहीं दे पा रहा है, ऐसा सिचुएशन है, इसके पास एक फूटी कौड़ी नहीं है पैसा देने के लिए। अब वो बंदा अगर इस तरीके का प्रेशर फेस करेगा तो वो क्या करेगा, गलत स्टेप्स तो लेगा ही। तो एजेंट को कोई फर्क नहीं पड़ता, ना कंपनी को फर्क पड़ता है, फर्क आपको पड़ेगा और आपकी फैमिली को पड़ेगा। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि ये सब चीजें आप लोग ध्यान में रखिए, वीडियो रिकॉर्डिंग करें, कोई गलत सलत करे तो आपको नियरेस्ट बाय पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेंट करना है कि आपके घर पे आके इस तरीके का बदतमीजी किया है। आप वीडियो प्रूफ दिखा सकते हो, अगर वो डिनाई करता है तो कोई दिक्कत नहीं भाई, वीडियो है हमारे पास। तो ये चीज आप लोगों को दिमाग में रखना है। और ये जो न्यूज आया है यहाँ पे 6000 सिर्फ कम है क्योंकि लोगों को सही तरीके का मा-, मतलब चीजें पता नहीं है कहाँ पे कंप्लेंट करना है। तो RBI का ये ऑफिशियल वेबसाइट है बैंकिंग ऑम्बड्समैन, ठीक है, आप लोग गूगल में जाके सर्च कर सकते हो बैंकिंग ऑम्बड्समैन, तो वहां पे जाके आप लोग रजिस्टर करके वहां पे कंप्लेंट डाल सकते हो, किस तरीके का कंप्लेंट है, क्या है नहीं है, आप लोग डिटेल वाइज वहां पे डाल सकते हो और उसी जो है उससे ही आप लोगों को आसानी से इससे ये सब चीजों से छुटकारा मिलेगा। बस छुटकारा मिलेगा एक और चीजों से, वो क्या है कि आप लोगों को सब्सक्राइब बटन प्रेस करना है, हर रोज मेरा वीडियोस देखना है, आप लोगों का मन के अंदर जो हंड्रेड परसेंट डर है वो जीरो परसेंट करने का जिम्मेदारी मेरा है। तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करिएगा, रोज वीडियो देखिएगा, वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर करिएगा दोस्तों। तब तक के लिए चलते रहो, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।